कोचे तमाहे ले ठीक देखनोंगो? तमाहे कती बैमान हो यो देश को? नेपाल मा राज तंत्र मात अथ हिंदु राष्ट्र फर्काउन ओलीले भारत लाए बचन दिये काशन तमाहे को गणत अंत्र मागे? छा! देश गंबेर संकट मा रायो कि न सम्मिधान बनावने बेला जस्ते चुनावती आयवने पछी तमाहे ले बना रहा है सम्मिधान प्रधान मंत्री नभाय को कारणले मंत्री परिशत बनावने पाउंदेने मनेर बीश्जाना मंत्री अरु पदमुक्त गरे पछी अब प्रतिनिती सबाप न रिस्थापित होने की नवने मनेर बास सुनने तमाहे? सुनने मने? शुनी राकनोगा आचा चले दरश्री माश्री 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 तेसे ले गणा तंत्र को गाई जातरा पर्चन रजी तपाईला अब 62-33 को नारायनीटी में बसे को मालिक को याद आयरा अईले राष्ट्यपती बन्दा राजा बल्यो भने को आज पंद्र बर्ष पछाडी ती मिला है पश्चात आपले डड़ायो अनि राष्ट्यपती तविन राजा चाहिने रजी पर्चन रजीले भन्नुबो राजा मदा सान मान इज्जत उन्दे यो एरे को चन नेपाली जनताले बादर मुडे को कुरा केपी सर्मा ओलिलाई पंद्र बर्ष पछाडी आजे मंत्रे थाया भो छीमेकी रा मिस्तर रास्ट्रा लेता तपाहिला आकरमन गरी राख्या राख्या रसल नीता नाउपमयले तो कीने बनने तपाहिक कती ब्यमान हो देशको अनि तपाहिं पांच दली या गठबंदन बन्नोंच तपाहिर आठवडा दल होनुबाय इन्ने अरले कीन पक्रियर क कारवाई गरनोंन तपाहिरू सब पई नेपाली जन्ता को लागी कसूरदार सेर्बादुर देववा अईले तिने पर्चन नलाई महान नायक भनेर हिने को ही ना मने पुष्प कमल दाल जी को पुछर पहो भनेर केपिसर मा ओली जी भन्नोंच अल दिल्ली पुगे का बिल् संब्रिधान को राजनेतिक बैधानिकता सनाप्तव लाच्छकी चाहिने मन्ने चुमा संचदै भिगटन भैशक्यो तमेले मंत्रिकाम अड़ले राखनमा यो देश को गणतंत्र को नंगा नास देखिया ना को बारत संग इसपश्टिकरन सोद में बारत ले तिमेर ले पाल आतो गुलाब साथे रा परचन नसंग हेडे को कुरा मा अपाई केपिसर मा ओली जी लाएले पस्चा ताप चाहिने गर्वाच्छकी योड़ा पाटी बात चुनाब लड़े रावनी औरको पाटी को अध्यक्षको मा सईचाब गरने बारतमान परिश्थिति माथी क्यांद कि बाक्स्तावित्ता हो कासरी अर्ण चात्य अभिदेच्पलावा थामस्ता है अधन्यवाद यो दूइटे कुरा हो इजो वाले जब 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 मधन मन्दारी फाउंडेशन को यवडा कार्यक्रम मा जुन-जुन पात्रा अरलाई जेजे भनेरा अथा जस्तो सब्दा वली प्रयोक गर्नु भायो और पर्चन्रजी लगायत का मान्चे अरलाई बादर मुणे को कसूर लगायत का कुरारु जे गर्नु भो मेरो चाहिं तमायरु मार्फत वारलाई निवेदन चा बादर मुणे को कुरा केपी सर्मा ओली लाई पंद्र बर्ष पछाडी आजे मांत्रे थायवा इजो महाले इनाई पुष्वकमल दाहालजी संग पाटी एकी करण गर्दा खेरी आमी एलिकोप्टर चलाउने हो रा आमी तो जे टुडाउने हो तेसकारन एवडाले चल चा दुटाले चलने हो सम्विधानले दिदाईन र प्रधान मंत्रे उन्तियों भनेको होई नाँ आज जो तपाइंको स्वार्थ मिल्यो तपाइंको स्वार्थ मिल्यो जे टुडाउन देवो नंतियो आज तपाइंको स्वार्थ बाजियो सिध्धान्त बाजेको होई नाँ फेरी मन्निवेदन गर्दाई चो स्वार्थ प्रधानमंत्रजु देश को कारेकारी प्रमुक अमुक मांचे बादर मुडे घटना को कसुर्दार रह चा अथवा 17,000 नेपाली जन्ता को साधत्वालाकुरा को कसुर्दार रह चा अथवा गौर अत्याकांड का सवभागी रसन भने देखि तपैं विधी को सासन र अपराद मुक्त समाज निर्माण को लागी तपैं प्रमुक कारेकारी होई ने यो देश को इने अरले किन पक्रियर कारवाई गरनोंना तेही कुरा यवड़ा सामान्य मांचेले गरेको भाएदे कि उन कानुन को दायरा मा आउं थियो कि आउं दही ने थियो अनन्त ये ब्राष्टाचारी अरु जो तपाई को पार्टी में पनी छन र भर्खरई स्विस बेंक मां बेयालिस अर्व भन्दा बड़ी नेपाली नागरी करुको संपत्ति थुपारी एको छा बनने कुरा सार्वजनिक भाएको छा ही जो गणतंत्र कार्यान में गरने नावमा राष्टंत्र हट्नावने नावमा त पंफादेवी को संपत्ति ले आयरे मार्शों बन्नों त्यो अईली तमायरु ककस को त्यो विदेशिव बेंक मा संपत्ति छो रयो कोरोना मामारी र यो प्राकृतिक बिपत को कारणले कती नेपाली जन्ता खानना पायर मरे आचन तमायरे त्यो कुराला इस संब्धन गरनोबो कि अईली तमायरे को राजनेतिक स्वार्त बाजयो भने र पुष्वकमाल दाल जी संग यो कुरागरनोबो त्यो प्राणले का पात्र र येसका आयात करता हरू तमायरु सब पई कंड़ दे गरानी बाजन जसरी गाली का लोजम उतरिन ये श्ले वहांका बिरुद्धम प्रतिकरीय जनाओनी अरूलिपन जनायका चन उली शंहाँ संश्कार बाएता बाज़ू ये शंहाँ सभ्यता चाई नेखर संव्यानिक जून खाल को मुल्य मानी ये निसे निरं को श अब यो खाल को प्रभिर्ति ले कस्तो इस्तिती निर्माड गरी राखे गो छा वन्य तिर माईले बिश्म सरलाई शोद्न चाहिए। तपाईले भन्नु भयको कुराल लाई नहीं मलालाक्षे माईले भरकराई भने। संगिय लोकतांत्रिक गणतंत्रात्मक धर्म निरपेक्षे राज्य बनाऊदा खेरी। तपाईले योद्देश को मुल्य मान्यता समयदानेक राष्नस्तात, धार्मिक पहिचान, अखन्न नेपाल। लाई तपाईं ले छिन्न भिन्न पारदा, क्वस्ता क्वस्ता पात्र हरू हुनों दोरच तपाईं, तपाईं ले अईले दुनिया ले गाली गर्णू परे नहीं, अनि केपी सर्मा ओली जी को यो भासा भेशा आदी त्यादी भन्दा मेले भर्खरे बने, ये जो बईशट् अधिर्शठी में आंदोलन गरे रहा गणतंत्र लियांदा इपात्र हरू परदानमंत्री केपी सर्मा ओली जी लगायत अरू भोत्पर्वा पांचवटा परदानमंत्री हरू अथवा ये गणतंत्र का प्रणेता हूँ भन्ये हरू तिन अर ले ता एक लेयार काला एकदम उत्कृष्टा महान देखते थाू आज केपी सर्मा ओली नालायक की नभो इजो तमाई अरले नहीं गणतंत्र का बाहाग मद्दे को महान अतिरती बनेर बन्नुबाग होई ना अनी 17,000 नेपाली जनता को सहादत गरने परचंड जिलाई महान जन युद्ध का नायक गणतंत्र का महान आयक बने को होई ना अनी इनई सेर्वादूर देवाग आपो पुर्दान मंत्री होंदा 2022 मां मावबादी को टाउ को काटे रा जोला मां आले राल्याव रत्यों जोला वरी पैशालिये रा जाओ बने सेर्वादूर देवा अईले तिने परचंड नलाई महान नायक बने रहेंडेक वही ना बने अईले नेपाली कांग्रेश वनेको त पुष्प कमल दाल जी को पुछर पहो बने रा केपिसर में ओली जी भन्नोंच अनि तिन बर्स अगाड़ी भागुन तिन गते को दिन जांसमा मला लाग्षा बैलेंटाइन दे को दिन रात गुलाब साटे रा परचंड संग हेडे को कुरामा अपाई केपिसर में ओली जी ला आले पस्चा ताप चा कि गर्वचा कोच है माकी छामेले ब्रिकुटी अनलाइन लाइन निवेदन गारेको यह गणतंत्र का प्रणेता हूं अमरो अग्वाई मां अमिले यो राज्य वेबस्ताली आयका हूं यो शंबिधान बनायका हूं बन्नेमा घुटी तम हेले ठीक देखनु यहुडा मात्रई कुने अईले आंदोलनमा समलगन हुँ भनेका राजनितिक दल का नेता आरू कोशलाई चें तपाईले नीती नैतिकता सिद्धान्त पात्र प्रब्रति प्रणाली प्रति जबाब देचे कला देखनुग अस्ती भर्खरे तपाई अरले पाँचोटा राजनितिक दल पचिल्लो पटक असार दस गते बईठक बसे रा तपाई पुश्वकमल दाल जीले संभिदान जारी गरने बेला जस्ताई बिदेशी दबाब बड़े रगएको कारण ले गरदा है यह पाँच दल यह गठा बंदन में बने पचिल्टा यो संभिदान तमयले ले आको रचा जोतिजी मतमाला बंदेशो यो संभिदान को प्रणेता हूं बने पुश्वकमल दाल जीले के बननुब बने शंभिदान जारी गरने बेला जस्ताई बिदेशी दबाब बड़े र यह पाँच दल यह गठा बंदन बने प्रतिनिदी सभाब मा रायका दल अरू माधम नेपाल जी को दल कुनो के पिसान मावली जी को दल कुनो राजेंद्र माथम को दल कुनो उपेनर यादर को दल कुनो बने तपाई अरू नेपाली जन्ता ले पांचोटा राजनितिक दल लाए मद्धियर पठाय को तपाई अरू आठवडा दल होनु बाए अनि प्रदान मंत्री ले यह सता सब्दा बली पदा बली तपाई लेता अस्तित्यु बैठक में बन्नुभू भारत को सतारूर दल ले नेपाल मां हिंदु राष्टर राश्ण स्ता इस्थापना को लागी खेल खेली राखे गोच्छा तेसको बारे मां भारत को धारणा जानना चांचुन। चौँदा बर्षा अगाड़ी बारभूंदे समझदारी गर्नुभाकत्यों कांग्रेसाइको इंदी राष्ण। शोनिया गांधी शिता। आज श्यामसरन ले 29 में मैं इंडियन एक्स्प्रेस लाई भने। काठ्मान लाइ लाक्षा नेपाल मा राष्ट अंत्र मात अथ हिंदु राष्ट फर्काउन ओलीले भारत लाई बचन दिये काच्छा। तपाई को गणत अंत्र मांगिल। छा। ही जो दिल्ली में गयरा बारबुदे समझदारी गरने तपाई अईले का ये पांच दल का सेरवादूर परचंड मादब नेपाल लगायत का मंचेरू। अब तपाई देश गंबेर संकट मा रहो किना सम्मिदान बनाउने बेला जस्ते चुनाउती आए बने पसी। तपाईली बना रहा है सम्मिदान। ठीक्छा यो समग्र विशे एशरी आई राखे केशन। तेसमाती यो गाली कलोजले सबे को इस्तर फेरी नेपाली जन्ताले बुझने मोगा पाये काशन। सबे ले मुल्लेंकन गरने अवर्सर पाये काशन। को पस्को पुछरो, को लाजपचेपो, को निलोबणागो शियालो, कुन्चाई प्रचंड पत्मा लागो। इस्ता सम्मक्र विशे एरू नेपाली जन्ताले शुले, को कस्को कारे करता हो। इजो को कस्को कीवो, सबेला जान काईच। मा एथा पठी यो कुरालाई छोडेर, मा विश्नुसरलाई वड़ा जिग्याशा राख्च। अब ओली जी का अगाडी कस्ता किशिन का विकल्गो शन। मन्ने कुराली मान्चेला अलिकती चाशर दियेको शन। यो कुरा प्रचंड अले पनी अभिवेक्ति गर्गाच। कईले संकाटकार लाउने, कईले किये गरने, इसता गोटी ओली चाली राखे गाच। इसो गर्ना सक्च। तर ओली ओरालो लागे। तई पनी अजे पनी सडेंत्रको कुराचे होना सक्च। पन्देशन प्रचंड विरदावास पन कुरागरी टाखे काच। प्रचंड कोईले राजा ठीक पनने ठाम अपनी अभिवेक्ति गर्गाच। यो प्रचंड जीको अईलेको आंदलनको मनोविज्ञान र ओली भारे प्रचंड जीका अईलेका इस्तितिती अरूलाई एक लाइन में यो कुरा बने। और को कुरा अब 14 बर्च सम्मा पंद्र बर्च सम्मा तपाईले नेपाल र नेपाली जनता का लागी। देश को राष्टियता कमजूर भायो भन्ने कुरा यो देश का प्रधान सेनापती ले भन्याचन राष्टिय जन्डा डड़े का कुरा आमीले देरे चोटी गरी सके का चौँ। अब ओली जी ले कदम चालने र न चालने वाला कुरा। उदेख लाख्षा। उजहां ले बनावनु भाये को पछिल्लो पटक जे अठार गते, एकाइस गते, उजहां ले जे मंत्री परिशत बनावनु भायो। त्यों मंत्री परिशत बनावनु भायो। अनि तपाई पर्धान मंत्री भायर यो सम्विधान डणावने मांचेलाई उपपर्धान मंत्री बनावनु भायो। सम्विधान को राजनितिक बैधानिक पस्वनावनु भायो। और को कुरा मत्तपाईला निव्यदन करो। अस्ति असार आठ गते, यो देश को सम्मानित सर्वच्चा अदालत का पर्धान्याय देश को इजलास ले। केपिसर मां ओले जीले बिस्तार गरेको मंत्री परिशद अस्सम्वाइदानिक भने। एककाईशानाय मंत्रियरू पदमुक्तपाई। लाज्चकी चाहिने बनने चुमां। यो सम्म्मिदान को धारा सततत्तर मां पर्धानमंत्री तथा मंत्री को पदरिक्त उने अवस्था। दियायको कुनेई अवस्था मां पर्धान मंत्री को पदरिक्त हने चाहिने। नीज प्रतिनिदी सभा को सदस्य न रहेमा, प्रदान मंत्री ले प्रतिनिदी सभा बिगटन गरनुब, बाने पच्छी अब केपिसर में वोलीजी प्रतिनिदी सभा को सदस्य होईनु, और मंत्री कों चाता? मिले, मत्री प्रतिनिदी सभा को सदस्य मत्दे बाता, प्रतिनिदी सभा बिगटन वही सक्योँ. वह संचदें भी गटन भाई शक्यों तमेले मंत्रिकाम अड़िया राकनमाँ त्यत्ती मात्रे वहिले। यही सम्मिधान को त्यों सतत्तर को तीन लेके बने वने उपदारा एक बमजिम परदान मंत्री को पद रिख्तवाईमाँ परदान मंत्री को पद कशरी रिख्ताउंचा निज प्रतिनिदी सबाको सदस्य नरायमाँ इक प्रतिनिदी सबिए प्रवत इंब कैसे प्रवचल अधालत है ने मंट्रीजा को फड़ कि suck अधालत कि नुगुक्तिवी मने नुक्तिको एंद इक प्रतिनिदी सबित्यों भाइबास। सर्वच्य अदालतमा प्रतिनिदिसवा बीगटन को कुरा बिचारा दिन छबने को भायता, प्रतिनिदिसवा को सदस्य नरायमे बने रड़ गूंद है नतियो. प्रतिनिदी सवा बिगटन भाई रिशन को तुह पहुघाए फ। यए प्रतिन बाँए चबते पॉसेङ पहुणparty उर्मेल, फ्रतिनि पहां सम्मेल, इसी हम प्रतिनिदी सवा बीगटनु भाई शी को फाते कि expect अथा भाँले पांच दालिय गठ बंदन का भीरोदीव में बन्नुस। अथा भाँले परचन नरम्मत जेट उनवने, बते हैं जाना लेवा दोई जाने पाइलर्स आइन चे बन्ने को। त्यो आपनो में बन्नुस। यो देश को गणतंत्र को नंगा नाश देखिये ना? यो नंगा नाश नी, अब कोईली सम्भाईयर नो परशने? कि के लुए नुए निफेधन सांत्री सोबहतनारीं प्रतिनी दी सभी को सदस्य परधान मंत्री नभाईयिको सुधान कि मंत्री पोषत संत्री बनाओ नावन, भिष्याना मंत्री, बीच्जानाम मंत्री हैने अब प्रतिनी दिशवाप पनर इस्थापित होने की नवने मनर बस सुनने तमाई सुनने मनर शुनी राखनों गाचा चले दरश्रीमाट तेसे ले गणतंत्र को गाई यातरा अब केपी ओली ले के स्टेप चालनू वला तर तपाई को संगिय लोकतांतरी गणतंत्रात्मक संबिदान अंतर गथ तपाई अब योज संबिदान को बैदानिक अंत्यवव वनेर निर्वाचन में जानूस पस्पति में एकर्व को सुन को जलारी चड़ाएं बनना जानूस चितोन को माणी में राम अयोध्या जन्मभुमी लियरा आएं बननूस अनि संबिदानिक राश्नस्ता को बारे मां 29 में इंडियन एक्स्प्रेस मां स्यामसरन लेके बने काटवंडवलाई लाक्ष नेपालमा राश्तंत्र मातहत हिंदू राश्त्र फरकाउन ओलीले भारत लाई बचन दिये काचन। त्पाई को पांच दलिये गठ बंदन को जन्मोर चा का मांचे के बनाचन। भारत को सत्तार उर्दल ले नेपालमा हिंदू राश्तर राश्ता इस्थापना को खेल गरी राखे कोच्छा। त्यसक्राहिता बारत को इस्पस्टेकरन चाहिये वने। तो को हो भारत संग इस्पष्टिगरन सोद में? भारत ले तिमेर ले पाले आवला, तिमेर ले ता भारत पाले आशाई नहीं, अब तमाहिले प्रचंडले राजस्था को कुरागरे बने। पूरे बारतागर्न में जब राजा ज्यानेनरा राजस्था में आये, मावबादी संग बारतागर्ना का लागी राजा ज्यानेनरा ततकालें जो भ्यक्ति भ्यक्ति तो अरलाई पठाया अब आले मलाई स्मरान चाहिना, तर परचंडले ते दिखरे के बन्नुब बने, तपह मेरी पनी मयले इंफासेस दिये रा बंदैचु मालिक संग बार्तागर्चु बननुबुर। तेतिके मालिक कहा बस्तियो नारायनेटी में बस्तियो। मालिक संग बार्तागर्चु बननुबुर। मालिक नारायनेटी में थियो। तपाई पर्दानमंत्री भई सके पशी। जब तपाई ले ततकालेन पर्दान सेनापति लाए पदबाट अटाउनना सके रा आफुले राजिनामा दिनूबु। तपाई पुष्प कमल दाल जी ले मावबादी को आंदोलन गरी राखे बहलामा बानेश्वर्मा के बननुबु। यो बर्तमान सरकार मादब नेपाल को सरकार इसको मालिक दिल्ली में बस्चा मो यो संग होई ना मालिक संग कुरागर्शु गन्नू। ही जो मालिक नारायनिटी में बस्या थियो मालिक दिल्ली पुर्यमने को। तपाई गणतंत्रबादी वही न, मालिक दिल्ली पुर्यमनी, और अईले पाँचोटा राजनितिक दल बैठक बसे रखे बननोंच, बारत को सत्ता रोड दल ले नेपाल माएं, हिंदु राष्ट्रेल्यामने कुरा गरे, तपाईले मात्रे बने आवे न, परचन रजी तपा उताका मालिक ले छोड़ेक होई न, उताका मालिक संगत अपाईले स्वोनिया गांधी इटालियन संग को जे सम्झाउता गर्नों भाकत्यों, संचार का शाडे चार अर्भ हिंदु अरुको एक मात्र हिंदु राष्ट्र नेपाल, तेल्लाई समार्थ्ट गर्न तिमी परच करा साड़ी ते विला परचचा वा मंधायों, और रस्ट्र पतितों इन राजा मैरे राष्टव्य। क होचि। कर देल सांधी और मानमान हिसवा होग्ताला गर्सिदीखी दिल्लाथ ही दिल्लाथे जाननी संगाझनी आरो, दिल्लाए प्रतिनी दिश्भापन अरिश्ताफि रत्ति मेरू सत्ता में बशेव केके गड़ी करेव। आपनु ठाव माचा। अईले तो नेपाल को परिवर्तन को लागी भारत को सुविदा जानक कुरा खोजने तमें परचन्दस जीवई ने। 15 वर्ष पचाड़ी देश को सान शौकत मान आयो। आज बंदा 25-50 वर्ष अगाड़ी। बिक्रम संबत 18-25 देखी नहीं। यो देश को संबैदानेक राश्नस्ता राजा परजाद। यो नेपाल स्वतंत्र भाई फुली राऊष राजा परजामा सनाई जांगी फैली राऊष बड़ेर लहरा यही शांती आईश्वरिया को बने। तीमीले गणत अंत्र लियाए पची काँ पोगेशत देश को मान। राष्ट्यपतित केपी सर्मा ओली जीको इच्छा वमजिम कामगरने यवड़ा पात्र हुनुब बने आवे ने। राजा लेता श्रिपमाच महाराज धिराजबात यो कुरागरी बखसने च्छा भनेरा संभिदान मां लेखे को कुरामां। ये जो सम्मानित सर्वच्या दालत्मां परचंड जीका उकीलहरू बास गरदाईशन। श्रिपमाज माराज दिराजबाट गरी बख्षने च भने को कुरामा तो सर्वच्चा अदालक ले हर्थियो ही जो राजा हुंदा केरी। अईले विद्यादेविले रस्ट पते जीले कर्याकुरा घरन पाइदाईने बनने योकान निरंकुसाय वनेर हामरे विद्ध्वान कानन वेवसायरू बन्दे हुनुँच तर। कीना बन्दे हुनुच परचनन जीले भन्नुवो राजा मनदा सान मान इच्चतुन्द। अनि सर्वच्च अदालत प्रतिनिदी सभा भंग भई से क्यों अब पर्दान मंत्री ले मंत्री परिशत विस्तारगार न पामदाईने भने रा आठ गाते भन्नोंच आज पन्रसोरा गाते भेव प्रतिनिदी सभा राखने की न राखने बहुत सुन्दे हुनुच कहां पुग्णुबाज यो हेरे को चन नेपाले जनताले विश्मुशा ठाके नी रता यो जी आईले गतिरोत अपाईले बताऊनों वो खुलस्ता डांगाले जनताले बुद्निदी गरी अब ओली ले क्ये गर्णों उन्चा बढ़ने विश्यमा तबही जोडिने पामदाईन अनुमोदन गर्या चो और अवड़ा मोध्दामा एवड़ा कुरा बहने dealing मारा और मोध्दामा औरके बहना बहने बोली आमी एरंगला तरा प्रस्न के हो बने देखी अईले केपि सरमा उले जी ले प्रतिनिदिच सबा बिगटन गरे को खुग्ण मला लाक्षा प्रतिने दिस्वा पुनर स्तापेत उदाई नहीं मेरो मान्नेता हो मेरो व्याख्यारा विशलेशनों रो भोली तमई निर्वाचनमा जाने कुरामा यदी अईलेका आंदोलनकारी हो बनने पांच राजनितिक दलार ले त्योस कुरालाय अबरोद सिर्जना गरन प्रदान सेनापतिले अस्तित्य इस्गति भन्नुबो मुलुको पछिल्लो राजनितिक परिस्तिति ले सुरक्षा चुनाउति ले आउनसकने कुरामा सेना सजक्षा भन्दई सेनाले के बन्यों बनि सरकार विपलब मावबादी बीजवाय को समस्दारीले बनि साकार प्रदान मंत्री भन्दईनु बायना मने अड़ा राष्टय सरकार वन्चा नाय परिस्तितिया। प्रदान मंत्री पिच को बेटलाए पनी अर्थपूंड रूप मानिये कुछा हुँना थुलोगरा भायना राज्या को सम्मेंत्र आमने जाने बेटोने कुरे आपती र अनुठो कुरा था भायना तही पनी अब यो शंकटकाल को कोर्ष तिर जाने ओकी यो अनुठो कुरा भायना यो अस्षभाविक अहले अथवा अस्तिपनी तपाहिले 25 मंत्री राखदा एक जाना कुने मान्छेला बिना भीवागिया मंत्री राखनू पर रक्षय मंत्री राखनू भायना ने अनि सेनाले तेश गते भन्यो मुलुक को पछिल्लु राजनिति घटना क्रमले शुरक्षय चुनवतिमा प्रस्ण उठेको छा रो तेश बारेमा सेना सजक्ष भनेर सेनाले भन्यो ने अनि सुरक्षय चुनवतिमा प्रस्ण उठेको छा सेना सजक्ष भनेर सेनाले योकुरा गर्दा गर्दाई अब पांचोटा राजनितिक दल का मांचेरू बशेर के बन्चन देश गंबीर संकत्मा रायको एकता बद्ध भायर भढखाले बाटा पचावनू पर्श भनेर ब अब प्रधान मंत्री ले प्रधान सेना पति जस्ञ बार्तारा कुरा गर्णू भो भने सेना भन्दाई चा तमायर को राजनितिक गतिविदिले सुरक्षय चुनवतिया अनि सेना सेना कुरा नगार संभव चा एसे कारण ले राजा उधा देश को सान्र मांथियो अनि छिमेकी श्यामसर नगीमाईले भनी सकें नेपाल मा राजतंत्र मातत हिंदु राष्ट्रा इस्थापना गर्ना का लागी जो तिमिलाई गणतंत्र ल्याई देदाची भारत मा आन्थियो अईले संचार का चार शाडे चार अर्व हिंदु अर्को लागी यवड़ा प प्रदान मंत्रे सेनापति गवाय बने नेपाली जनताले चाहे के यो बली दिपावली हुँँची संभावना चाह वही न बिकल्प चाही न थियो भायक केची गद्नुन चाहर को सेनाले भनी सक्यों मुलू κो पछिलू राजनेतिक परिस्थितिले बाइर को परिस्थिति बने न दियस भित्रको परिस्थिति ले ताम येवडा पाटीगो मानचे चाहर ती र finals जान उंच cửावले न उन चाहर न उन उन चबіє केची गदावाय नसर्वाठी कोई वन्टा पर्णान मंत्री हुनाईजे भन्नोंच, दुई से पचतर को पार्लेमेंट में एक से उना चास रद, एक से तिर पन्नगर रद, तीन से दुई जाना को सदसे लिए र जानोंच तेया के बिखल्प बाने। भार्णान मुझ से बाने भारात लगाट लगात जाना पनीद्री चाहना, यह झालना को सदसे लिए परिस्तिती निगकालप तो बंद बन्द्री खाई ने ताप हाल्नोंच, बिलाले लाठ लेज़िसे, बिलाले लाठ, कुकुर जागाद जीकेर यो वात्तुरूप में तेही चाहनाला सपट गरी राखेगा छानु शबए एवड़े भुमिकामा छनु इमान छेरू इन नेतारू पारू अईले शेतो कुर्ता शुराल लगाए रहा धर्मने रप्यक्षे को शेर्वाद दुर्देवा भक्ति धामति रखांगा अनि पुष्वकमल दाल राजावंदा करी देश को सान्रमान उंच बनार कांगा अनि माधब नेपाल अपरादी ले जती शुगई गल्ति अनि माधेश्वादी जे जती दल अरू उनियरू हिंदू रास्ट नेपाल अथवा अमरोत्र संसार का त्यो पवित्रतिर थस्तल अरू सपई नेपाल रा भारत मा अचन तिन अरू गाए नागा अनि ओली वाईन खाना को लागीत राजेन्रमात अता अनि अली ओली वाईन अरू नेपाल आता परसंट नेपाल जानाता का को ही नेता इस कारण ले गरदा खेरी आमरो यो देशको रास्ट्य एकता अक्षुणनता स्वाधिनता संप्रभुतार हामरो मौलीकता एल्लाई बचाउन का लागी अब गणतंत्रमा आमी 14-15 वर्षा जागणा करिए हूँ अब एसको निश्चित राष्ट्य एकता को प्रतीक बने को राश्च्रस्ता हो हिंदु राष्ट्र नही हो अखन्ड नेपाल नही हो तेस वित्र रहेरा 250 वर्षा देश चले रायो कुरा पर्चंड अरले थासाई ना तेसे कारण ले गरदा खेरी सान रम्मान चाहिए अब अब बादर मुडेको कुरा मा दूदले मुख पोलेको मांचे मोई फुगेर पिऊंचा वनेश्टो जुन्चुके वेला तमाय अपरात को शिनीमा उभीनु पर्णे उँँ पर्ण अरको कुरा तपां यरले जतिशुकाई नाटा गरणुब बारमुदे समझदारी लगायर आजसम्मा एलले नेपाल रा नेपाली जन्ता को राष्टिया हीत एकता समुन्नती उन्नती प्रगती अगी भखरे हामिले कुरा गरी सक्यों पंपा देवीको पईशाली आयरा तेती घरा को मारानी अशुरय को नाम लिये रा आज बायालीस पचास अर्भ तीमी सार मारा का दिनायकबाद को स्विस्च बेंक में पाइशागा मड़ा है सिचिन फिंग विचार दाराले तेसरी पईशा जम्मागारे का भाय मिर्तु दंड पाउंते हूंगी आयले परदान मंत्री हूंते हूं त्यों प्राश्चित्त बाट फर्गिनु को तमाहिसा बिकल्प साइना आबा अब नेपाली जनता को जागरुकतामा युदेश को रास्तियता रास्तिय अखंडता स्वाधिनता संप्रभुता बचाई राखना का लागी अब नेपाली सेना सहीत को क्रियासिल जन आंदोलन तेस द्वारा संबैदानेक रास्ता हिंदु रास्त अखंड नेपाल को स्थापना रहाम्रो देश को रास्तिय जन्डा डणावने यो राज्य वैवस्ता को चीर अरण को लागी नेपाली जनता तैयार होनु प्रश्व आस दन्यवाद नमस्ति